एको ना अभी वी सच बता हूँ जो सेकिंड सर्विसमें मज़ा है था ना वो थर्ड सर्विसमें में को बिल्कुल भी मज़ा नहीं हा रहा हूँ बाइसाब गर्मी ने तो हलत खराब गर हुई है और जरूरी काम है तो जाना तो पड़े गाई और फाइनली आज वो दिन आ गया जिस दिन अपना अपनी के टियाम जो एक वीडियो भी बनाई थी कि अपने उसका ना इंजन मेरे ख्याद से सीज ना हो जाए क्योंकि बहुत उसकी सर्विस जो थी वो ड्यू पड़ी हुई थी और ड्यू टू लॉगना अभी सर्विस इंटर भी सारे बन पड़े थे तो फाइनली अपने को अपॉइंट्मेंट मिल गी है लेकिन जाने का बिल्कुल भी मन लिए लेकिन जाना पड़ेगा क्योंकि बाहर गर्मी तनी जाना फटे गई तो अपोइंट्मेंट लिए किरति नगरवाले क्योंकि मायापुरी वालबने को बहुत दूर पड़ता है इसलिए हमने पास वाला जो कीरती नगरवाला वो मेरे घर से पास पड़ता है इस वज़े से मैंने महां की अपोइंट्मेंट मिल गी है तो टाइम हो चुका है जाने का चलते हैं जैसे भी करके सीधा मिलता हूँ अब आपको बाइक पे जैसे राम भाई साब मेरे पिछवारे गाना तबा ऐसा लग रहा मैं तबे बेड़ी है कि कौकि कौल तो बड़ी भी करानी है क्योकि अभी तो सरफ यह सारा अपना खें पर आना जाना हो कुछ भी करना हो सरफ यहा है कि अब और कोई तॉप्शन नहीं है इसको टुप टुप रखना पड़ेगा वरना तो इतनी गर्मी में मैं नहीं भी करवाता बट और कोई अप्शन नहीं है इस वजय से करवानी है और लिट्रली बदारूम बड़ी गंदी वाली धूप है बहुत गर्मी है अब मैं जा तो पता नहीं अब लेंगे भी या नहीं लेंगे क्योंकि मैं थोड़ा सा लेट हो गया हूं तो दो सर्विस मैं करा चुका हूं अब यह थर्ड लास सर्विस है अल्मोस एक साल होने वाला है बट किलो मीटर के इसाब से नहीं कर वहीं मैंने तो अभी उसकी डूरेशन भी पूरी नहीं हुई देखो मैं थर्ड सर्विस करा रहा हूं क्योंकि टाइम डूरेशन हो क्योंकि आपकी इंजन की लाइफ अच्छी रहती है अगर आपको लॉंग टाइम बाइक रखनी है और मेंटेन करके रखनी है मेकैनिकों पर नहीं खड़ा होना तो भाई उपर से चाहिए साब करो ना करो मिट्टी धूल मिट्टी खाती रहे लेकिन अपने इंजन की प्रो बिया सर्वैस अपॉंटमेंट है हाँ तो अप्उइंटमेंट लेकर आयों तो जमा दो कर लो कि अच्छा टाइम लगेगा कितना है तो मैं गारी देके चलाजाता हूं तो वैसे भी शाम को लेंगे भी और नहीं पूछाओं पूछ के आओं लेंगे या नहीं लेंगे आपको एक बज़े का दिया था कि मेरे आपाइट्मेंट तो ले के ही आए हूं अपाइट जा ऑंदर अंडर अंडर लो कर लो अपना सीन हो गया भाई लांज टाइम हो गया तो फाइनली सर्विस हो गई अपनी जाकलीन की जैसे तैसे कैसे करके बस अब पॉलिश लग रही है देन वी अगुड टू गो शार्ट कर दी है मैंने कोल शार्ट वैसे गर्मी में कोल शार्ट की ज़रूर है नहीं बट सिल फिर भी कर दी और चेंड लिए उसका ओयल गर रहा अब गया तो अब चलश में थोड़ी बहुत दिक्कट आती थी लास्व इसमें पी मैंने इसको थोड़ा सा टाइड कराया था बट पता नहीं क्यों ग्रेको केटी अमगी क्लश्मेला मलग एक तो स्लिपर क्लश है बहुत बहुत ही जारा मलग श्मूथ है इतना जारा और यह क्योंकि मैं को उसकी आरब अब पड़ी तो हो सकता है इस वशेशा से में इसका गेर अठक जाते अठकते नहीं सब्सक्राइब तो नहीं है से अब यह जब ली जाँ लिवर की में पताइब जो भी मांगता क्योंकि इसका इसका गोड़ी देखो नहीं गोई जब ली तीना तब एसका इतना घुटी तो यह जाई रहा थे चली होनी डीन जहां तक मुझे knowledge है यह play कभी भी होनी चाहिए वरना आपका clutch कभी भी proper काम नहीं करता अब पता नहीं भाई इन में ऐसे ही होता है यह slipper clutch की वज़े से सी technology मुझे कोई idea नहीं है इसलिए मैं आपको लोगों को कुछ नहीं बोल रहा यह मेरा personal opinion है कि में को यह problem लगती है अब सब केटियम में यह problem होती है नहीं होती है मुझे नहीं पता क्योंकि मैंने और किसी केटियम को भी चलाई नहीं इतनी है अब बाइक जब दी ना मैंने पहले तो लंच्टाइम हो गया था आदा घंटा मैं खाड़ा रहा भाई साब मलब पागल सा हो गया था लिटरली गुससा आने और हो गया था क्योंकि एक तो dehydrated हो गया था उपर से यह situation में खाड़ा रहना कहीं पे उस चीज का रिस्ट था अब धोप और गर्मी का तो क्या ही कहने पूरा ड्रेन कर दिया रहा पूरा डिहाइडरेट कर दिया रहा इस वए से मैंने तो भाई साब कैमरा कुछ व्लॉग नहीं करा सीधा गर्दा के एसी चलाया और लेट गया मैं अभी जस्ट बाइक लेने आयों अब घर चल रहे हैं इसका ओई चेंज होता है ओई की लाइफ बढ़ जाती है मला वह तो ऑई की लाइफ ख़तम हो गई थी वएससे उसके में हाड़नेस आ रही थी अब वापिस स्मूथनेस आईगी अभी जसे ज़से और चलेगी ओए पूर घूमेंगा इंजन में वैसे स्मूथनेस और उनसे जब सर्विस कराई थी ना उसके बाद तो जो बाइक की मलए चाल ढ़ाल रंग रूप सब चेंज हो गया था क्या सर्विस करी थी उन्होंने तो इस बार भी मैंने पहले उन्हीं को कॉंटराइट करने का ट्राइगिया था बट उनसे कॉंटाइक्ट हो नहीं पाया थ इसी वर्जे से और एक तो में घर के पास भी पड़ रहा था यह वला तो यह रीजन की विशे थर्ड सर्विस में ने तुबारा इदर करा ली तो मुएको ना अभी वी सच बता हूं जो सेकेंड सर्विस में में बिल्कुल भी मज़ा नहीं आ रहा रहा वह उनकी जो सर्विस इतनी स्मूथ इतना सब कुछ मलब मखन की तरह बाइक चल रही थी अभी इस सर्विस में में को इतना मज़ा नहीं आ रहा था बट यह है कि भाई ऑईल चेंज होना था और सर्विस हो करानी थी इस वएसे करवाई ली कोई नहीं जब टाइम मिलेगा तो दो बार उन पाजी नहीं आता है चलो भाई हम तो पहुच गए अपने घर अगर यह वीडियो किसी भी रीजन की वज़े से अच्छ लगी हो तो लाइक शोरो कमेंट करना अगर अच्छी नहीं लगी तो डिसलाइक भी करते ना कि क्या चीज अच्छी नहीं लगी अपने को कोई दिक्का दिया आप जब तक सेजेशन दोगे आप लोग गलती हैं निकालों के हम इंप्रूब कैसे करेंगे तो प्लीज डिसलाइक करके जिसको नहीं अच्छी लगती कमेंट कर दिया अगरो क्या चीज नहीं अच्छी लगी या मैं क्या चीज और इंप्रूब कर सकता हूं तो मिलेंगे जल्दी एक नहीं वीडियो में तिल दें राइड हार राइड से प्लीज स्टेश सेफ क्योंकि सिच्वेशन इस गडिंग वर्स और बार बार हर वीडियो के एंड में स्टार्टिंग में हमेशा यह बोल ही रहां अपना और अपनी फैमली का पूरा पूरा ख्याल रखे और झाल पूरा ख।